तो आज हम फिर से वापस लॉट के आए हैं उसी गार्डन में जिसको हमने थोड़े दिन पहले शूट किया था और आज का जो हमारा ये ब्लॉग है आज ये स्पेशल ब्लॉग होने वाला है क्योंकि आज हम शूट करने वाले हैं साइंटिस्ट दुरलब सिंख पूरी जी को और यहां पर उनके एक ट्रेनिंग प्रोग्राम होने वाला है तो हम भी आये हुए थे और इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में सारे के सारे साइंटिस्ट लोग हैं जो की हमाचल से नहीं बलकि उतरा खंड से आ रहे हैं तो मिलवाते हैं आपको उन से वैसे गार्डन आज कल ड सर को इस वाले प्रजेक्ट के लिए पेटेंट मिला है और ये हमारे सोलन के लिए बहुत ही बड़ी बात है कि या पूरे हिमाचा और इंडिया के लिए हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है ये सर की सारी यहां पे डिटेल्स है जिस चीज के लिए इनको पेटेंट मिला है और सर को राष्टपती एवार्ड भी मिल चुका है, आप सर को गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं, यह सारा का सारा जो सर का प्रोजेक्ट है, जिस पर पेटेंट मिला, यह सब आपको गूगल पर मिल जाएगा, आप लिख सकते हो ऐसे रमंदीप, इको हमाम, इस तरह से आपको गूगल पर सब कुछ मिल जाएगा, सर के बारे में, सर के काम के बारे में, और जो यह पेटेंट मिला है, इसके बारे में सब कुछ, तो चलो, आप लोगों को अब सर से मिल वाते हैं, और सर इसके बारे में बात करेंगे, और जो आज प्रोग्रेम है, उसके बारे में भी ब का बेटा है और हम इंतजार कर रहे हैं टीम के आने का टीम के आते ही हमारी ट्रेनिंग जो है वो शुरू हो जाएगी और सर के एक्सपिरियंस हम भी सुनेंगे बहुत मजा आने वाला है आज बिलकुल हमें बताने वाले हैं कि आज की जो ये ट्रेडिंग है किस विशे में ट्रेडिंग है और किसी देर तक चलने वाली है ये ट्रेडिंग प्रोग्राम यूनिवर्स्टी ऑफ हॉर्टी कल्चर एक एड्वांस ट्रेडिंग प्रोग्राम का एक हिस्सा है होगा ये लेक्ट्चर जिसमें हम अपने एक्सपिरियंस शेयर करेंगे कि हमने जो चीजें वर्ट्यू आफ अवर एक्सपिरियंस ही की वह हम उनको प्रैक्टिकली दिखा सकें और हमारे साइंटिस जो हैं उन ची पूरी की पूरी टीम आ चुकी है यह समय यह पूरी टीम आ चुकी है यहां पर आज जो यहां पर लेक्चर होने वाला है वो एक्जेक्ट लेक्चर नहीं है क्यूंकि यहां पर जो भी सैंटिस्ट आए हैं वो कोई थियोरी नहीं पढ़ेंगे और थियोरी नहीं सुनेंगे उनके सामने जो भी सर करेंगे प्रैक्टिकली करेंगे और उन लोगों को जो भ नाइस बैग्राउंड वाला इंसान भी उसको इजीली समझ सकें। आज जो ये 20 साइंटेस्ट का ग्रूप यहाँ पर आया है। इनको साइंटेस्ट दुरलब सिंग पूरी जी वो सारी चीजे दिखाएंगे और बताएंगे जो कि एक बाटनी बैग्राउंड साइंटेस्ट को और एक एन्वार्मेंटलिस्ट को जानना बहुत ज़रूरी है। यह सबसे ज़्यादा यूसफूल साया। वो रिच नहीं है। और टॉपसायल का इसमें कुछ नहीं है। वो ब्लैकिश थी और दूसरी चीजी इसमें यह है। इस इसी ग्रेड जो पाइनली हमें अपने गंबले वगारा में अगर जासे लगाते हैं उसके लिए चीजिए। इसका जो अगर आप ऐसे देखेंगे तो एक तो कलर प्लस ऐसे करने पर इसका लड्डू नहीं बनेगा। संज़े आप। तो कहने का मतलब यह है के जो फ्लीसिफल है। यूसिंग सेम वड गेटिंग मैक्सिमम अनर्जी आउट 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 एट एट आट वोड शुट नाट वी एवड फ्रॉम दी फ्रेश ट्रीस। क्योंकि बात है के प्लांटेशन को प्रोटेक्ट करना है। मैक्सिमम अनर्जी कर्जम्शन कहां मिलेगी आपको पाने गरम करने के लिए बलब कितना खा दें। एक हीजर आउट करते हो, मिनिमम दो हजार वाट विजडी उसी वकत का लेगा। वान आवर कंजम्शन मेंस तो यूनिट्स अफ्रेक्टिक्सी इन वान आप। ये रेशो है। हमने ही देखा कि ऐसा हम क्या कर सकते हैं। जिससे हम पानी तो गरम करनें। अगले साल के बाद आपके लिए वेस्टेज है। अगले साल आपको फिर काटने पड़ेगी। हम प्लांट को नहीं काट रहे हैं। वो आपकी क्रॉप के लिए और्ड़ी इस्तवाल हो रहा है। वो जो बच गया है आपके पास लेफ्टोगर। पूसको एज़ फ्यूल इस्तवाल कर सके लिए। अब ज़िलाओगे तो दुवा निकलेगा। वो चार्बन डापसाइ निकलेगी, कार्बन मोनोसाइड प्रदूस करेगा। इन चीजों को एफिशेंटली कैसे रिद्यूस करना है। पानी भी करम हो, एनवारमेंट को भी नुक्सारना ह। इन सिंगल उप्रशन अवन उनित सेव 15,000 वाट्स उप्रदूस करें निकलेगा। जलने पर आपका कार्बन मोनोकसईड और कार्बन डियोकसड का जो प्रदूस का जो प्रदूस का जो एज़न है। इसकी टेस्टीड रेटिंग 0.035 उससे 0.005 कम अब आप देखिए के यह इधर इतनी ज़्यादा जड़े हैं इसकी थाना और उपर इंट है और यह जो जुमन आपको दिखा रहा हूँ यह इस पर रखा नहीं गया यह इस पर उगाया गया। जो पिछला आपका ट्रिनिंग विजट आई है वो तिन-चार दिन पहले थे तब भी था अब भी आपको लगडा होगा को दिखी है। इसकी कोई हायर मेडिसिन बेल्यू ऐसा है। मुझे नहीं को आपको आपको हमें यूज नहीं पता हूँ हम ठैकेंगे। अगर सैंटिफिकली पता हो के अम इसका कुछ कर सकते हैं तो जो भी कर सकते हैं। इससी तरह से यह है कि यह सारे प्रांस सेंटर आपकें तरह लगे हुए। यह सेक्षी तरह है। उससे मिदस वही है जिजो औरों के ना होती हो। जो भी कर सकते हैं। अब आप देखिए कि इतना बड़ा प्लांट और इतनी सी ब्रिक के उपर से प्रैक्टिकली स्वाइब सोज तो है निए इसके बास कुछ भी और यह सरवाइब कर रहा ह। ठीक है इसके तरह भी ठीक है। तो कहने का भी प्राइए है कि इसमें यह मैक्सिमम अपनी एनर्जी फूर जो इसको चाहिए इस गेलिक प्लूइट। नेचर में यही होता है कि सब कुछ अवेलेवला है हमें लगता है कि क्या होता होगा कुछ नहीं है। किसी पथर के बीच में आपको प्लांट होगा वा देखेगा। और वो इतना हेल्थी होता है। कौन पाली डाल रहा है पढ़गी पारश तो पढ़गी नहीं पढ़गी तो नहीं पढ़गी। लेकिन उसके पीछे यह है कि उन दो रॉक्स के बीच में एक द्रार है। वो द्रार कितनी गही है हमें नहीं मगो। हमने आपको बाहर बताया कि एक टम्रामेंट है। रूट कोशिश करेगी अपने फूड की तरफ जानेगी। जितनी दूर होगा उतनी ज्यादा ट्रेवल करेगी। यह नहीं कि फूट यहां रखा और उसके बाद रूट को कहे तू तो जा। यहां भी थोड़ा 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 अवेलेबल है। तो यह पूट के चाहिए। यह इस चीज का पीछे मैंने इसको बंद किया है। इसके अंदर पूरा सौयल है। यहां से फूड ले रहा है। ग्रोव पर हो रहा है। बाकी आपको इसकी रूट्स, जो टिनेंसी मैंने आपको बताई, यह देखिए, वो व्यू और रेड बैंड है, बाकी की जगा में उसका कोई ज्यादा काम नहीं है, अगर यह हम लेजर यूज कर रहे हैं, that means के we have concentrated the light in a specific scientific way, in a particular spot, यह ज्यादा अच्छे से प्रनाउंस करके में बता देगा के अगर medium बीच में बदला, क्या होगा, मैंने यह bathroom glass रखा है, ठीक है, इसको मैं जैसे ही इसके interference बीच में नाऊंगा, see the effects, यह सर मैं directly आपको बता रहा हूं के इस वोकर यह light जा रही है, आप इसको मानें के this is one unit of energy, अगर इधर से डाल दें, गायब, यह ग इसको मैं इसको मैं इसको मैं इसको मैं इसको मैं इसको में एक दूसरा medium इंट्रड्यूस करता हूं, आप इस, आ रहे हैं सब को नजर, तिक था सब को, अब क्या हुआ के उतना unit of light is splitted into smaller segments, कहीं है कहीं नहीं है, यह जब quantum के उपर आप बात करेंगे के light को split करना, यहां light थी, यहां नहीं थी, यहां है, यहां नहीं है, नीचे मुड़गी इधर कर लीएप, यह नीचे pattern, हल्का सा भी बदलूँगा, यह pattern change कर लेगा, देखिया, nor interference, with interference, इस से क्या सिद्ध होता है, इस से यह मालूम पड़ता है, कि एक plant को, एक specific configuration of light is most healthier, वो sunlight है, जितना ज्यादा बीच में हम छेडखानी करेंगे, plants will be uncomfortable, अब light on कर लीजी यह दिखिये, दीधा भी similar experiment, but with a stronger light, इस में वही pattern के उपर वो है, बीच में जाली है, आके polythene लगी ही है, हमारे पास यह horticultural polythene जो specified है, यूवी प्रूफ इसको कहते हैं, यह वह वली, तो यह मेरे पास एक unit source of light है, मैं इस में से pass करूँगा, and you find this, lower end से जारी है, अपर से जारी है, यह चेंज आया, उसके बाद यह बीच में आई, यह चेंज आया, बिना interference के यह चेंज है, यह natural है, कुछ percentage काटी फ़र्क आता है, मतलब इतनी सी जाली में भी फ़र्क पड़ दाएगा, अब यह बात हुई, मैंने polythene में डाली, देखिए, दिखने को लगता है, कि सब कुछ हो रहा है वैसा, पर वैसा बिलकुल नहीं हो रहा है, यह जो smallest change है, यह इतना बड़ा scientist है, कि यह इस चीज़ को recognize करता है, कहीं वो comfortable है, कहीं पर वो नहीं है, अगर हमने plant को, जिसको acclimatization आप टेक्निकली कहते हैं, अगर वो करना है, तो उसको ठीक ऐसी conditions देनी पड़ेंगी, जो नेचर में उसकी survival के लिए important है, अगर आप में से कोई biotechnology का student है, तो उनको मालम होगा, बायो टेक्नोलोजी में, without any problem, लेब में हम कुछ निलियन प्लांट्स में नेवर में ग्रो कर सकते हैं, फ्यू मिलियन के कितनी बड़ी लेब है, उसमें ग्रो कर सकते हैं, जो problem आती है, transferring of that genetic material to feed, उसमें survival rate 2% है, वो क्यों के यह जो बीच का acclimatization का step है, यह हम ठीक से करने पाते हैं, हर प्लांट का अलग है, आपने हमारे देखा कि हमने वहाँ ब्राइफाइट चुबाए, फर्न अबाए सब को चुबाए, तो चीज यह थी, कि medicinal plants एक important चीज है, यह forest में उती है, ठीक है, जिसको पता लग जाएगा कि इस प्लांट में कोई medicinal value ह है, वही plant समझो गया, best is कि उस प्लांट को migrate करिये, घहन लाइए, propagation को learn करिये, establish करिये, और वापस उस प्लांट को नेचर को दें, फिर तो आपका contribution positive बनता है, otherwise you are negative contributors, वो नहीं पनना है, हमेशन ही आद रखिये, नेचर की मर्जी के खिलाफ, कुछ भी करोगे, तो it is only invitation card of a disaster, आपको उसका कोई फाइदा नहीं होने वाला, आज हो जाए, कल हो जाए, Yes, unfortunately, हमारा उतराखन का जो एरिया जोशी मत, is one example, हमारे सोलन के बीच में, तीन-चार बिल्डिंग्स विद पीपल, आप सेंग्ड, हम यहां पर पहुंचे, और यह प्रदेश और मैं समझता हूं के पूरे इंडिया के बीच में, शायद मैंने नहीं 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 नही है, वर्ड वाइड, कुछ लाइफ मेंबर होंगे, लाइफ मेंबर शायद हजार से कम है, और कवर पे फोटो लेने वाला कोई भी नहीं, इंडिया से तो बिल्कुल नहीं, तोकि यह रिसर्च अन्रिपोर्टेट, इसको, RHS को, पब्लिश करते हुए, दो साल लगे, जब ब यह प्राब्लम आ रही है, मॉस उन से नहीं होगी, इस इंड पर आप दखेंगे, मॉस नहीं है, मेरे स्पेसिमेंस पर पहले मॉस है, फिर प्लांट है, इनलसिस के बाद हम आपको एक सेंटेंस बोल रहे हैं, क्योंकि साइंस में अगली जन्रेशन का तो हम आपको चीट कर पाद उसका जो प्रोटाइज पैवर की इस कीट वाटल जो आपके बैस्टो जाएंगी के तरह उतेक तो कि खालों कि ए सेंदेर्व ए डिख़ए हम जदा गया इसमें हो इसको बनाते वे चपेलेर अपर पर जर्ग जालों हम जद आगे हैं में ज्रिवात आशेफे वाले एक आशेट अभाव समय हुआ जया रहा है। कुछ नहीं है जो किया है उसको तुँ अंगरेजी में मत बहु हिंदी में को और भी है भी आफे कॉंचेशन आफ नाफेस्टृ नोची सिंग्स सब्सक्राइब का और याफ ये अरे अगाना में जी क्या रेलिब काते हैं कि ए सब्सक्राइब कि अभरें है वे अब है और जैना अब बहुत मैनत करने है रहुत है कि और यह यह अचाय के इन ही और यह वह इंदי घालते है तो यह विजिट बहुत ही सक्सेस्फुल रही और बहुत मजा आया बहुत सारी चीजे नहीं थी जो हमें सीखने को मिली आज इस वीडियो में और हम आपके साथ भी शेयर करेंगे आप देखते रही है हमारा चैनल घुमकड जिपसी लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी किजिए और पित कह र से अली और हमारे चैनल को जाड़ में आपके सित्वाएब और हमारे जानल वेदैनल को समय जाल ये जएकीजिए खबाषने कीजिए और ओित दो रहें